हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रितु। आज हमारे यहाँ ना बहुत झमाझम वाली बारिश हो रही है और ऐसे बारिश के मौसम में सबसे पहले क्या याद आता है? पकौड़े। मैंने पकौड़े बनाए हैं ढेर सारे, लेकिन कुछ डिफरेंट टाइप के पकौड़े हैं जो खाने में बहुत बहुत मज़ेदार लगते हैं। आइए वीडियो में फटाफट से देख लीजिए कि मैंने इनको कैसे बनाया है। इन पकौड़ों को बनाने के लिए सबसे पहले हम बनाएँगे एक चटपटा सा मसाला। तो मैंने यहाँ पर ली है ढेर सारी लहसुन की कलियाँ। अगर आपके लहसुन का साइज़ बड़ा है तो आप 15-20 लहसुन ले लीजिए। मेरे लहसुन बहुत छोटे थे तो मैंने ढेर सारे लिए हैं। बस इनको आपने क्या करना है, थोड़ा सा नमक डाल के आप इनको कूट लीजिए। इसका हल्का सा दरदरा सा पेस्ट बना लीजिए। तो लहसुन हमारे कुट गए थे। अब मैंने इस पर डाली है एक टीस्पून भर के कश्मीरी लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून डाला है पिसा हुआ धनिया पाउडर, थोड़ा सा डाला है इसमें जीरा और इन सबको अच्छी तरह से इसके साथ में मिक्स करके पीस लिया है। ना इसको आप बहुत बारीक करिएगा, ना बहुत मोटा, मीडियम होना चाहिए। और जब ये कुट गया है ना तो इसमें डाल दिया मैंने थोड़ा सा नींबू का रस। ये चटनी जो ना इतनी चटपटी लगती है ना खाने में। मुझे याद आ रहा है जब हम लोग थ्री सिस्टर हैं तो जब हम लोग घर में होते थे और सब्ज़ी खाने का मन नहीं होता था ना तो हम लोग तब इसको सिलबट्टे पे पीसते थे। इतनी बढ़िया लगती थी रोटी के साथ खाने में ना, ये बहुत ही मज़ेदार। इसके आगे सारी सब्ज़ियाँ फेल हो जाती थी। तो ये चटपटी वाली चटनी तो हो गई है हमारी लहसुन वाली रेडी। अब मैंने क्या किया, इसको एक निकाल लिया है बाउल में। आप इसको रोटी के साथ एक बार खा के देखिएगा, बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगती है ये। अब क्या करना है आपने, मैंने यहाँ पर लिए हैं बॉयल आलू, जिनको मैंने छील लिया है, इनको बॉईल कर लिया था। आपने आलू को बॉईल करते समय एक बात ध्यान रखनी है सिर्फ़ कि आलू को बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। मतलब कि ऐसा ना हो कि आलू आपके उबलते समय टूट जाए, यानी फट जाए, ऐसे नहीं होने चाहिए। आलू आप इस तरह से बॉईल कीजिएगा कि वो हल्के से हार्ड रहे तो उसके पकौड़े भी अच्छे बनेंगे और उसको इस तरह स्लाइस में काटना भी ईजी होगा। तो मैंने आलू को छील लिया था। अब मैं क्या कर रही हूँ, इसके ऐसे मोटे मोटे स्लाइस काट रही हूँ। दिख रहा है ना आपको वीडियो में? बस इसी तरह के आपने आलू के सारे स्लाइस को कट कर लेना है। ये पकौड़े बहुत टेस्टी बनते हैं, एक बार बनाकर देखिएगा, फिर आपको पता लगेगा। और जिसके अंदर चटनी लगेगी ना, उसकी वजह से इतना मज़ेदार इसका फ्लेवर आने वाला है ना कि आप इसको खाते ही जाएँगे। तो ये देखिए, मैंने आलू के सारे स्लाइस बनाकर तैयार कर लिए हैं। और प्लीज़ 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 आपसे एक रिक्वेस्ट है, जो लोग मेरे चैनल पे नए हैं ना, वो जल्दी जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। जो लोग फेसबुक पर मेरे पेज को देख रहे हैं ना, वो जल्दी जल्दी से प्लीज़ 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 मेरे पेज को फॉलो कर ले। अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में फटाफट से मेरी वीडियो को शेयर कर दे और एक लाइक का बटन आता है ना, प्लीज़ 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 अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है ना तो आप लाइक ज़रूर कर दीजिए। अगर नहीं अच्छी लग रही है तो आप डिसलाइक भी कर सकते हैं। और कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी आज की वीडियो कैसी लगी, आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं और किस किस ने ये पकौड़े बनाए हुए हैं। तो अब मैंने क्या किया है, जो दो आलू की स्लाइस काट के रखे थे ना मैंने आलूओं को, बस उसमें से एक स्लाइस उठाइए और उसके ऊपर ये अपनी चटपटी वाली बढ़िया सी मसाला वाली जो चटनी है ना टेस्टी वाली, इसको अच्छी तरह से फैला दीजिए। बिल्कुल साइड तक फैलाइएगा और दूसरी स्लाइस को उठाकर उसके ऊपर रख दीजिए। तो इसी तरह से मैंने सारे आलू के स्लाइस कर लिए हैं तैयार। जो ये थोड़ी सी चटनी बच गई ना, इसका यूज़ हम करेंगे अपने दूसरे पकौड़ों में। आज मैं दो तरह के पकौड़े बना रही हूँ।
बॉयल आलू थे मेरे पास चार, मैंने उनको छील कर अच्छी तरह से मैश कर लिया है। उसमें डाल दिए ये चटनी, साथ में गरम मसाला डाल दिया है, थोड़ी सी लाल मिर्च डाल दी है, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा पाउडर, थोड़ा सा डाल दिया है चाट मसाला और साथ में अमचूर और थोड़े सी डाल दी है हरी मिर्चें। मैंने इसमें अदरक भी डाली है थोड़ी सी बारीक कट करके, उसकी वीडियो यहाँ पर स्किप हो गई है। आप इसमें हरा धनिया भी ज़रूर डालिएगा, आज मेरे पास हरा धनिया नहीं था तो मैंने नहीं डाला है। साथ में डाल दीजिए स्वाद अनुसार नमक। तो ये टेस्टी वाली आलू की चटपटी फिलिंग बनके हो गई है रेडी। तो आज मैं बना रही हूँ इसके साथ में आलू वाले पकौड़ों के साथ में ना शिमला मिर्च के पकौड़े। ये बहुत टेस्टी लगते हैं। इसको बनाने के लिए मुझसे मेरे बेटे ने कहा था, उसने मार्केट में इसे खाया था, तो मैंने कहा चलो इसे घर पे भी ट्राई करते हैं। अब मार्केट में क्या होता है कि वो तो साबुत शिमला मिर्च को ऐसे ही उठाते हैं और उसको बेसन में डालते हैं और तल लेते हैं। तो शिमला मिर्च के अंदर कीड़े वगैरह भी हो सकते हैं और उसमें शिमला मिर्च कई बार ख़राब भी होती है। तो आप इसे घर पे बनाइए, ऐसी कोई टेंशन नहीं है, घर पे आप बिल्कुल अच्छी तरह से बना सकते हैं। तो मैं इसको क्या कर रही हूँ, मैंने शिमला मिर्च को पहले बीज से कट कर दिया है ताकि मैं अंदर देख सकूँ कि इसके अंदर कोई कीड़ा वगैरह तो नहीं है। और जितने बीज होते हैं ना आप निकाल सकते हैं, उतने बीज आप निकाल दीजिए। नाइफ की हेल्प से या अपनी फिंगर की हेल्प से आप इसके जितने बीजों को निकाल सकते हैं ना, जिस तरह से मैं निकाल रही हूँ वीडियो में, आप उनको निकाल दीजिए। तो अच्छी तरह से शिमला मिर्च को मैंने चेक भी कर लिया है और उसके थोड़े बहुत बीज भी निकाल दिए हैं। अब जो ये चटपटी वाली आलू की फिलिंग बनाई थी ना, उसको आप इसमें भर दीजिए। तो आपको कोई भी टेंशन नहीं है, आप इसको बिल्कुल बेफिक्र होकर खा सकते हैं क्योंकि हमने इसे अच्छी तरह से चेक कर लिया है। मार्केट में तो बिल्कुल भी इसे चेक नहीं करते हैं, बस शिमला मिर्च उठाई, उसे बेसन में डाली और तल ली। शिमला मिर्च का पकौड़ा खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, एक बार आप ट्राई करिएगा फिर आपको पता लगेगा। तो बस सारे आलू भर भर के इसमें भर दीजिए, अच्छी तरह से आलू भरिएगा इसमें क्योंकि आलू की फिलिंग इसमें बहुत अच्छी लगती है। तो सारे शिमला मिर्च के अंदर मैं इस तरह से आलू भर रही हूँ। आप चम्मच से भी भर सकते हैं और आप चाहें तो हाथ की हेल्प से भी भर सकते हैं। तो सारी शिमला मिर्च को मैंने आलूओं से भर के रेडी कर लिया है। अब बारी आती है इनको तलने की। तो इसके लिए हम तैयार करेंगे बेसन। मैंने यहाँ पर दो बाउल भर के बेसन लिया है। आप कोई भी बेसन ले सकते हैं, जो भी बेसन आपके घर में है उसका यूज़ आप कर सकते हैं। और उसमें डाल दीजिए थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, थोड़ी सा हल्दी पाउडर डाल दीजिए और साथ में डाल दीजिए स्वाद अनुसार नमक। बस इसको अच्छी तरह से पहले मिक्स कर लीजिए, फिर थोड़ा थोड़ा पानी आप इसमें डालते जाइएगा और इसको मिक्स करते जाइएगा, क्योंकि एकदम से अगर आप पानी आपने डाल दिया तो इसमें लम्स पड़ जाएँगे और आप बेसन के लम्स निकालते ही रह जाएँगे, लेकिन बेसन में से लम्स नहीं निकलेंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालिए और उसको फेंटते जाइए। और हमने इसका एक गाढ़ा सा बैटर तैयार करना है, बहुत गाढ़ा नहीं, मैं आपको भी वीडियो में दिखाती हूँ आगे कि किस तरह का बैटर आपने बनाना है। तो ये देखिए पानी डाल के मैंने इसका बैटर रेडी कर लिया। बस आपने इतना गाढ़ा बैटर होना चाहिए, अगर आप पतला कर देंगे ना तो वो शिमला मिर्च के ऊपर चिपकेगा नहीं। ये मैंने लिया है खाने वाला सोडा यानी मीठा सोडा। बस एक चुटकी जितना मैंने आपको दिखाया है ना हाथ से उठा के, उतना आपने इसमें डाल देना है और उसके ऊपर डाल दीजिए एक दो बूंद नींबू की। उससे क्या होगा कि जो मीठा सोडा होता है ना वो अच्छी तरह से एक्टिवेट हो जाता है। अब मैंने गैस पर कढ़ाई में तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल जब अच्छे से गर्म हो गया ना तो मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम कर दिया है। और क्या करना है, शिमला मिर्च को उठाते जाइए, बेसन में लपेटते जाइए और इस तेल में डालते जाइए।
आपने तुरंत इसको बिल्कुल भी नहीं हिलाना है, नहीं तो क्या होगा कि आपकी बेसन की जो कोटिंग है ना, वो शिमला मिर्च के ऊपर से निकल सकती है। जब आपको लगे कि ये एक साइड से हल्के हल्के से पक गए हैं ना, तब आपने इनको पलटना है। ऊपर से आप हल्का हल्का सा तेल चम्मच से डालते जाइएगा। तो बस दोनों साइडों से बढ़िया से करारे से पकौड़े शिमला मिर्च के बन के हो गए हैं रेडी, जो आप यकीन मानिए खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। अब जो हमने आलू के स्लाइस वाले पकौड़े बनाए थे ना चटनी लगा के, बस उनको भी आप बारी बारी बेसन में डालते जाइए और तेल में डालते जाइए। आपने इसको भी एकदम से हिलाना नहीं है, इसको बिल्कुल भी छूना नहीं है, नहीं तो क्या होगा कि आपके पकौड़े खराब हो सकते हैं। जितना भी तेल है ना आपकी कढ़ाई में, उसके अकॉर्डिंग आप पकौड़े डाल दीजिए, ऊपर से हल्का हल्का सा तेल डालते जाइए और ये पकौड़े जब हल्के से नीचे से सिक जाएँगे ना तो आपको खुद ही पता लग जाएगा और आप इनको तब पलटिएगा। डालते ही तुरंत बिल्कुल भी मत पलटिएगा। तो ये वाले पकौड़े यानी आलू वाले पकौड़े भी हमारे बन के रेडी हो गए हैं। यकीन मानिए फ्रेंड्स, दोनों पकौड़े खाने में बहुत अच्छे लगते हैं। तो जब इतने टेस्टी पकौड़े घर में ही बन सकते हैं तो मार्केट से लेकर क्यों खाने हैं, और घर में हम सभी लोग बड़े आराम से ढेर सारे पकौड़े खा सकते हैं। तो बनके बिल्कुल रेडी हो गए हैं हमारे टेस्टी वाले आलू के पकौड़े और साथ में शिमला मिर्च के पकौड़े। मैं दोनों को आपको कट करके दिखाती हूँ। ये देखिए कितनी बढ़िया वाली फिलिंग है और कोई टेंशन भी नहीं है कि अंदर इसके कोई कीड़ा होगा या शिमला मिर्च खराब होगी। तो बहुत टेस्टी वाले शिमला मिर्च के पकौड़े बन गए हैं, साथ में आलू वाले पकौड़े भी बन गए हैं। इसको भी मैं आपको कट करके दिखाती हूँ। ऊपर से बिल्कुल ये क्रिस्पी है। ये देखिए मैं इसको कट कर रही हूँ, कितने सुंदर लग रहे हैं ना अंदर से, जो इसकी फिलिंग करी है वो देखने में तो सुंदर है ही और खाने में बहुत टेस्टी लगती है। तो बस ग्रीन चटनी और सॉस के साथ में आप इसे सर्व कीजिए। आप इसे जल्दी से बना लीजिए। मैं जल्दी मिलूंगी आपसे ऐसी ही नई नई वीडियोस के साथ में। Bye bye, take care.